नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी। इस परीक्षाओं की तैयारी के सिलसिले में आपको हमारे एप्लीकेशन में मिलेगा एग्जाम सीरीज मिशन 2023। तो आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना ना भूलें और यदि आप ये वीडियोस यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें। हम लोगों ने PYQ सीरीज शुरू कर ली थी और इस PYQ सीरीज में हम लोगों ने कुछ प्रश्न ऐसे देखे थे जिनका जो है हम लोगों ने उत्तर देख लिया है। इसी सिलसिले में हम अब बढ़ रहे हैं आगे आने वाले प्रश्नों की ओर और, आज का जो हमारा प्रश्न है वो ये है कि किसी गोलीय पृष्ठ के लिए ये हमको फॉर्मूला सिद्ध करना है। ये सिद्ध करने के लिए जो है हमको कुछ डायग्राम्स बनाने पड़ेंगे। तो आइए आप जो है मेरे साथ साथ डायग्राम बनाना शुरुआत कीजिए। यहाँ पर जो है हमारे पास में एक गोलीय पृष्ठ है और इस गोलीय पृष्ठ के लिए जो है हम अपवर्तन की घटना को जो है बड़ी ध्यान से जो है पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा डायग्राम की शुरुआत। अब देखिए यहाँ पर जो है हमको क्या-क्या चीज़ें नज़र आती हैं। आप देखिए कि हम लोगों ने एक प्रकाश के लिए यहाँ पर जो है स्रोत रखा, इस स्रोत से जो है एक प्रकाश की किरण ऐसे जाएगी। अब इसको जो है अपने रास्ते में सीधे निकल जाना चाहिए, लेकिन क्या होगा कि ये जो है अपने रास्ते से भटक जाएगी क्योंकि माध्यम में अंतर है। अब ये माध्यम जो है उसके भाई अभिलंब से दूर या पास होता है, तो जो है विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जाते हुए प्रकाश की किरण अपने आ, मतलब अभिलंब से जो है थोड़ा पास आ जाती है। तो सबसे पहले हमको अभिलंब बनाना पड़ेगा। तो इस जगह पर, इस जगह पर यदि हम जो है कल्पना करें कि हमारा जो आ, ये जो स्पर्श रेखा बना के हम लोगों ने, तो अब यहाँ पर अभिलंब के लिए जो है हमको एक ये बनाना पड़ेगा। यह मान लेते हैं कि केंद्र वक्रता केंद्र से है, तो सी से होकर गुजरने वाली यह रेखा अभिलंब की भांति व्यवहार करेगी। अब यहाँ से जो है क्या होता है कि प्रकाश की किरण इधर जाने की बजाय थोड़ी सी घूम जाएगी और अभिलंब के पास चली जाएगी। मतलब यहाँ हमको प्रकाश की किरण यहाँ नजर आएगी और ये अभिलंब के पास आते हुए यहाँ से गुजरेगी, जो कि आई बिंदु है। अब यहाँ पर जो है हम सारे कोणों की चर्चा करेंगे। कोण बनाने से पहले हम यहाँ पर जो है एक लंब खींच लेते हैं और इसका नाम रख देते हैं एम, इसका नाम रख देते हैं पी, और यहाँ पर जो है क्योंकि ये प्रकाश की केंद्र है तो पी डैश इसका नाम रख देते हैं। अब हमको जो है कुछ कोण देखने हैं, तो यहाँ पर देखिएगा कि अभिलंब से बनने वाला जो है आपतित किरण का कोण, मतलब ये पीला वाला ये कोण जो है हमको हो गया कोण आर, उस कोण आई हो जाएगा। ठीक है, कोण आई हो जाएगा। इसके बाद में जो है अभिलंब से अपवर्तित किरण के साथ बनने वाला जो कोण है ये वाला कोण जो है हो जाएगा कोण आर। और अब जो है हम लोगों ने मान लिया है, अपनी सुविधा के लिए जो है हम देखते हैं, इस कोण का नाम रख देते हैं अल्फा, इस कोण का नाम रख देते हैं बीटा, और ये वाला कोण हो जाता है थीटा। हमको अपवर्तनांक के बारे में पता है कि यदि एक माध्यम से दूसरे माध्यम के लिए अपवर्तनांक म्यू है तो इसे हम जो है म्यू वन टू के नाम से भी जो है जानते हैं, और इसे हम लिख सकते हैं म्यू टू बटा म्यू वन। अब अगली बात क्या है, अगली बात ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर जो है हम कोणों के लिए चर्चा करते हैं। तो देखिए हमारे पास में जो है एक त्रिभुज है, हमारे पास में एक त्रिभुज है, और ये त्रिभुज कैसा है आप ध्यान दीजिए। इस त्रिभुज में जो है हमको यहाँ पर कोण मिल रहा है अल्फा, यहाँ पर कोण मिल रहा है आई, और ये जो बाह्य कोण है ये कोण है थीटा। ठीक है, तो इस त्रिभुज का नाम क्या है, इस त्रिभुज का नाम है ओ, यहाँ पर एम और यहाँ पर सी। तो त्रिभुज ओ एम सी में अगर हम ध्यान से देखेंगे तो हमको क्या पता है, त्रिभुज, त्रिभुज ओ एम सी में, ओ एम सी में क्या है हमारे पास में है दो आंतः कोणों का योग बाह्य कोण के बराबर होता है। मतलब यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि थीटा किसके किसके बराबर है, अल्फा धन, अल्फा धन आई के बराबर है, या हम बोल सकते हैं आई जो है वो थीटा ऋण अल्फा के बराबर है। ये बात हमको पहले पता चल गई। इसी तरीके से यदि हम जो है यहाँ पर जो है किसी दूसरे कोण की, मतलब दूसरे त्रिभुज की कल्पना करें, और ये त्रिभुज जो है कौन सा हो गया, ये त्रिभुज हो गया, यहाँ देखिए यहाँ कोण होता है बीटा, यहाँ पर हो जाएगा कोण आर और ये कोण हो जाएगा थीटा। और जो है अगर हम इसका नाम रखना चाहें तो ये हो जाएगा बिंदु M, ये हो जाएगा बिंदु C और ये हो जाएगा बिंदु I। तो त्रिभुज I M C में क्या है, त्रिभुज I M C में हमको पता है कि दो अंतः कोणों का योग मतलब थीटा बराबर, थीटा बराबर यहाँ पर हो जाएगा बीटा धन आर, या हम बोल सकते हैं आर बराबर थीटा ऋण बीटा। ये जो है हो गया। अब हम जो है थोड़ा स्नेल के नियम की ओर ध्यान देते हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर हो जाएगा साइन आई बटा साइन आर. अब यदि जो है हम रेडियन में नापें और इन कोणों का नाम माप जो है वो 10 डिग्री से कम हो तो हमें पता है कि साइन आई जो है आई के बराबर हो जाएगा और साइन आर जो है वो आर के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से जो है हम लोग देखते हैं और यहाँ पर ही हम इसके मान डाल देंगे तो हमको पता चलेगा म्यू टू बटा म्यू वन का मान हो जाएगा आई बटा आर, और यहाँ पर आई के लिए हम लोगों ने निकाला है कि theta minus alpha, theta minus alpha, और आर के लिए हमारे पास में है थीटा माइनस बीटा। इस तरीके से जो है जब हम तिर्यक गुणा करेंगे तो म्यू टू गुणा थीटा ऋण बीटा बराबर म्यू वन गुणा थीटा ऋण अल्फा हो जाएगा। और ये चीज़ जो है हम अगले पेज में लिख सकते हैं। तो लिख सकते हैं हम लोग म्यू टू बटा म्यू वन बराबर थीटा ऋण अल्फा, थीटा ऋण अल्फा बटा थीटा ऋण बीटा। अब जो है यहाँ पर आप एक बार और ध्यान दीजिएगा, और वो ये है कि ये जो अल्फा है, अल्फा के लिए जो है हम एक समकोण त्रिभुज देखते हैं, समकोण त्रिभुज ओ एम पी, जो तो इसको जो है समकोण त्रिभुज ओ एम पी में देखते हैं तो हमको क्या नजर आएगा कि अगर हम जो है टेन अल्फा निकालते हैं तो टेन अल्फा का मान हो जाएगा लंब बटा आधार, मतलब एम पी बटा ओ पी, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं टेन, टेन अल्फा का मान हो जाएगा एम पी, एम पी मतलब लंब और बटा आधार हो जाएगा ओ पी, ठीक है। और इसी तरीके से जो है यदि हम जो है टेन बीटा की बात करें तो टेन बीटा का मान हो जाएगा एम पी, एम पी बटा I P, तो ये हो जाएगा एम पी बटा I P. अच्छा, अब जो है हम एक और चीज़ बात कर सकते हैं, अगर हम थीटा का मान देखें तो टेन थीटा का मान हो जाएगा, टेन थीटा का मान हो जाएगा एम पी बटा ओ सी, एम पी बटा ओ सी। ये तीनों मान हम लोगों ने देखे। अब जो है हम इसको यहाँ लिख लेते हैं, तो टेन अल्फा, टेन अल्फा और इसका मान है एम पी बटा ओ पी, टेन अल्फा बराबर एम पी बटा ओ पी। उसके बाद में टेन बीटा और इसका मान है एम पी बटा I P, और टेन थीटा और इसका मान है एम पी बटा आई, एम पी बटा सी पी होना चाहिए। देख लेते हैं एक बार, एम पी बटा सी पी है, पी सी या सी पी, ठीक है। तो अब जो है हमको ये सारी चीज़ें भी पता चल गई। लेकिन जैसे जिस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पर माना था कि यदि कोण जो है वो 10 डिग्री से कम हो और रेडियन में नापा जाए तो साइन थीटा जो है वो थीटा के बराबर, यानी कि साइन आई जो है आई के बराबर हो जाता है। इसी सूत्र को जो है, इसी अजम्पशन को अगर हम यहाँ उपयोग करेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि यहाँ पर टेन अल्फा भी 10 डिग्री से कम वाले रेडियन मान के लिए अल्फा के बराबर होता है, यहाँ पर ये जो है बीटा के बराबर हो जाएगा और ये हो जाएगा थीटा के बराबर। तो अब जो है हम इस सूत्र में यदि इसको, इसको जो है फीड कर दें तो हमको यहाँ देखिए, यहाँ पर हमको पता चल गया म्यू टू और यहाँ हो गया थीटा ऋण बीटा बराबर म्यू वन और यहाँ हो जाएगा थीटा ऋण अल्फा। अब जो है हम अगर यहाँ पे मान डाल दें तो हमको मिलता है म्यू टू, थीटा का मान कितना है एम पी बटा सी पी, एम पी बटा सी पी ऋण, यहाँ पर देखिए फिर से जो है अल्फा बीटा का मान है एम पी बटा I P और ये किसके बराबर हो गया म्यू वन, और यहाँ पर देखिए तो थीटा हो जाएगा फिर से एम पी बटा सी पी और ऋण यहाँ पर हो जाएगा एम पी बटा एम पी बटा ओ पी, ठीक है। तो ये जो है हम लोगों के बात, हम लोगों के पास में जो है बात समझ में आ गई। अब आप देखिएगा कि यहाँ पर चारों जगह जो है हमको एमपी नज़र आ रहा है, तो अगर हम जो है एमपी को यहाँ पर उभयनिष्ठ निकालें, कॉमन निकालें और काट दें तो हमको मिलेगा म्यू टू, म्यू टू गुणा एक बटा सी पी ऋण एक बटा I P और ये बराबर हो जाएगा म्यू वन और यहाँ पर हो जाएगा एक बटा सी पी ऋण एक बटा एक बटा ओ पी। अब जो है अगर आप दोबारा ध्यान दें तो आपको समझ में आएगा कि सी पी है क्या। यहाँ देखिए तो सी पी, अगर मैं जो है पी और पी डैश जो कि बहुत ही छोटी दूरी है तो इसको पी डैश ही मान लूँ, तो ये वाली जो पूरी दूरी है ये है वक्रता त्रिज्या यानी कि आर। उसके बाद में जो है आप यहाँ देखेंगे कि ये वाली जो पूरी दूरी है ये असल में है वी, ठीक है, और ये वाली जो पूरी दूरी है ये असल में है यू। तो हम लोगों ने तीनों दूरियां देखी। अब जो है इन ती-, तीनों दूरियों के जो चिन्ह परिपाटी का ध्यान दें तो हम जो है प्रकाशिकी केंद्र से बाईं ओर जो है जितने भी जो है दूरियां नापी जाती हैं उन्हें हम ऋणात्मक में लेते हैं। तो इस तरीके से अगर हम यहाँ देखें तो हमको समझ में आएगा कि सी पी ये जो है ऋण आर के बराबर है, उसके बाद में I P ये ऋण वी के बराबर है और ओ पी ये ऋण यू के बराबर है। और ये अगर जो है सारी जानकारियाँ यहाँ डाल दी जाएं तो हमको क्या मिलता है, आइए देख लेते हैं। हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा है म्यू वन और यहाँ हो गया एक बटा एक बटा आर ऋण एक बटा ऋण ऋण वी और ये बराबर है म्यू टू और यहाँ देखिए एक बटा आर, ये अच्छा ये ऋण आर है, ठीक है, एक बटा ऋण आर और ऋण एक बटा ऋण यू के बराबर है। अब ये सूत्र जो है हम आगे बढ़ाएंगे और हमको जो है क्या पता है, हमको पता है म्यू वन, फिर से देख लेते हैं म्यू टू, म्यू टू और इस साइड में म्यू वन है तो हमको मिलेगा, अच्छा यहाँ पर ये, ये म्यू टू है और ये म्यू वन है, ये इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा। अब आइए देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा म्यू टू म्यू टू एक बटा ऋण आर, और वहाँ ऋण और ऋण मिलके जो है धन हो जाएंगे, तो धन एक बटा वी, और ये बराबर हो जाएगा म्यू वन, और यहाँ हो जाएगा एक बटा ऋण आर और धन एक बटा यू. अब जो है अगर हम पक्षांतर करें तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ हो जाएगा म्यू टू बटा म्यू टू बटा वी ऋण म्यू वन म्यू वन बटा यू, क्योंकि ये जो है धनात्मक यू उधर जाके ऋणात्मक हो जाएगा, बराबर म्यू वन बटा ऋण म्यू वन बटा आर, और ये ऋणात्मक उधर जाके धनात्मक हो जाएगा, तो ये हो जाएगा म्यू टू बटा आर. या यहाँ पर हम बोल सकते हैं म्यू टू बटा वी ऋण म्यू वन बटा यू बराबर, अब यहाँ पर जो है हो जाएगा म्यू टू ऋण म्यू वन और बटा आर. अब आप थोड़ा प्रश्न देखेंगे तो आपको जो है दिखाई देगा कि हमको प्रश्न में भी यही पूछा था कि म्यू टू बटा वी बटा धन नहीं, यहाँ धन नहीं, यहाँ ऋण आएगा, ऋण म्यू वन बटा वी बराबर म्यू टू ऋण म्यू वन बटा आर. ये हम लोगों ने सिद्ध कर दिया। प्रश्न कब का था? प्रश्न हमारा पूछा गया था 2022 में और हम लोगों ने सक्सेसफुली इसका उत्तर दे दिया। अगर आपसे जो है प्रश्न पूछता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप ये प्रश्न पसंद करेंगे 5 नंबर के लिए या फिर 3 नंबर के लिए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।